एक दूसरे को देख लेंगे मनसे नेता रास ठाकरे और उनके भाई उधव ठाकरे आपको बताने बड़ी ख़बर सामने आई है महरास्ट्र के बीच एक बड़ी ख़बर कि ठाकरे ब्रदर्स में आप जमकर तूतू मैं में सडकों पर आग गिरा है और दर्श्र को आप देख का प्रियोग मैं नहीं कर रही हूं गुंडे शब्द का प्रियोग मेने के तमाम लीडर्स ने किया है किया है सोशल मीडिया पर गुस्दा फूत आ है इन तमाम लीडर्स का मन से नेता राजज्ट ठाकरे नेका हैं देख लेंगे पंगा मत उठाएगी भी जेपी भी थोड़ी सी उठा सकती है दर्चों को सबसे पहले सुनिए कि यहां पर एवनेस नेता यहां संदीब देश पांडे इस तमाम लडाई जगडे के विवात पर क्या क्या रहें क्या था कि उनके साथ कुछ होता है तो सिस्टेम का फिलियर और वह लोग करते तो अंदोलन इसा नहीं होता है अगर राच्षा बादेश देंगे लड़ने का जरूर लड़ेंगे जिदर से भी कहेंगे उदर से लड़ेंगे मुझे लगता है उस पूरे मामले में सखोल चुनाव आ रहे हैं बदान से चुनाव आएंगे तो आप सड़कों पर ऐसे करेंगे क्या बदा रहे हैं आपको राज ठाकरे के गाड़ी के ऊपर सुपारी फेके गए थे और इन सुपारी पर अब संजर राउर्ट क्या करें जरा उसको पहले सुनिए फिर आगी की खबर मनी चुक्ताओ कि लोगों ने खरजड़ी की ब्राज़ी में च्रिख जोगों इसा ब्रॉनिग Catholic कि ये भूमी बारा सहीब धाकर जी के घूंपिंग ग्राउड स्ताइबु प्रोटेश्ट गुआ माट्टू स्रीके बाहर अब इस सुपारी का कारेकम चलता है न मुंबे में आज कल सुपारी का बहुत बिन्ने चल रहा है पॉलिटिक्स और यह सब सुपारी होता है वहां से दिल्ली से संजे राउट जी संजे राउट ने कहा आपने सुना कि यह भाड़े के टट्टू हैं दिल्ली से भेज़े गए हैं सुपारी उन्होंने फिकी है दर्शको दिल्ली मतलब की उनका साफ अंदाजा है क्यन सरकार दिल्ली में कौन बैठा है बीजेपी बैठी है एंडिये बैठी है और तमाम यहाँ पर जो सरकार चला रही है वो तमाम दिगजनता यहाँ पर दिल्ली में बैठकर अपनी राज़िती करते हैं अब यहाँ पर कहा जो रहा है संजराउत के द्वारा कि यह सुपारी दिल्ली से आया है और यह भ अब था जबकि रास ठाकरे ने क्लियर कर दिया कि मेरे काफिले पर जो प्रदर्शन हुआ था बाद में पता चला कि प्रदर्शन जो है वो मराठा आंदोलन नहीं था जबकि उनको इन आंदोलन से कोई लेना दिना नहीं था ओधव के भेजे गए ये गुंडे थे और ये कार करता के तोर पर काम करते हैं पार्टी में है भी नहीं लेकिन आंदोलन जीवी है दर्शको इसी वाज़े से दोनों ब्रदर्श में ये तवार तकरार और अब पलटवार शुरू हो चुका है और आपको बता दें यहां पर उधव ठाकरे की भी अब पूरी बेज़ती हो ओधव ठाकरे की काफिले की ऊपर चूनिया फेकी इसके साथ तमाम समर्थक ने गोवर फेका है और ये महाराश्ट्र में हो रहा है ये क्या करेंगे लीडर्स एक बात जवाब देना पड़ेगा इनको ये लीडर्स इतनी लड़ाई के बीच में क्या महाराश्ट को सम्हाल पाएंगे क्या और बता रहें आपको राज ठाकरे ने इस लोग सवाई चुनाओ में ठंडा ठंडा एक विवाद पैदा इसलिए किया मैं ठंडा इसलिए कहने हूं आप खुला समर्थन भी नहीं दिया लेकिन समर्थन दिया था इसी का गुस्सा फूटा है उदर ठाकरे ग उल्टी पड़ी और तोड़ फोड़ अव शायद बीजेपी उस कदर ना करे क्योंकि फाइदा तो नहीं हुआ ना फाइदा होता तो करेगी अब मैं आपको यहां पर कहा जाला है कि उद्धव के काफिले पर जो हमला हुआ है आप रास ठाकरे ने आगे आओ तुमको देख रास ठाकरे ने कहा डवल जवाब देंगे बड़ी खबार रास ठाकरे अब पीछे नहीं है रास ठाकरे देखिए कहीं ना कहें उनका नाम उनका वर्चस्व है दर्शको उधव का वर्चस्व इसलिए खतम हो रहा है क्योंकि आप देखिए उधव ठाकरे के उपर तमाम उसे अब शान्त हो जाएए लड़ाई छोड़िये महाराष्ट की राज्यूती में ऐसा होना ठीक नहीं है क्योंकि बाला सहब ठाकरे का नाम है तो यह खराब करना नहीं चाहते हैं राज ठाकरे उन्होंने कहा शान्ती से हम लड़ेंगे जहां जरूरी हो डबल डोस देंगे स जरूर तो खेर पीछे नहीं हटेंगे आपको मैंने बताया भारे के टट्टू तमाम बाते बोली राज ठाकरे को और दिल्ली में भी केंसरकार के उपर आरोप लगा इंडरेक्ली और बतारे आपको उन्होंने पोस्ट किया उधाव ठाकरे के काफिले पर हमले के बाद कल ठ परास किया है शुरू में ऐसा लगा कि कोई अंदोलन है बाद में लगा महाराठा आरक्षन के नाम पर बात कर रहा हैं इस अंसर संजरा उतने पहले कहा था कि दिल्ली के एहमर्चाह अब्दाली ने मेरे खलाफ भी सुपारी दी थी तो यह तमाम महराश्च की राज्योती में तोड़फोर नहीं दच्रको उलट फिर भी नहीं यहां मारपिट चुरू हो चुका है यही दोनों पुराने लीडर्स हैं राज ठाकरे ने कहां बदला लिया गया है मेरे कारेकरताव पर अपने अटाक किया मैं नहीं छोड़ूँगा और आजाओ नेक्स टाइम देख लूँगा यह तमाम तल्खिया तेवर राज ठाकरे के इसलिए है कि उन्हें ने कहा बाला सहाब ठाकरे जीका नाम अब ने बरबात कर दिया है और मैं महाराष्ट को बचाने की कोई कोर कसर नहीं छोड़ूँगा हाला कि अगर आप देखें ग्राफ के वाईज तो राज ठाकरे अभी धिरे धिरे और आगे बढ़ते नजर ही आ रहे हैं अब देखने वाली बात होगी इन तमाम विदान सब सबाचनाओं में को किसकी राजनुती रंग लाती है और राज ठाकरे का इस बार खुला समर्थन और इसके साथ पार्टी की अगली रणनिती किसके साथ की होगी आपकी क्या रहा है आप जरू कमेंट किजे और अगर आप महाराष्ट हैं तो बताएए कि आखिर जो इन दोन रखेगा शुक्रिया